सिर्फ आदा चमच गरम पानी में मिलाकर पीलो। पूरी जिंदगी सुगर की बीमारी, कॉलोस्टोल की बीमारी, पेट के रो, मुटापा, जोडों का धर्द, बवसीर और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे के बारे में बताएंगे, जिसका प्रियोग करके आप अपने पूरे सरीर को बिलकुल निरोगी बना सकते हैं, यानि सिर से लेकर पैर तक की हर बीमारी का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों आपके सरीर की चाहे कोई भी बीमारी हो, उस बीमारी का आप नाम ले लीजे और उस बीमारी में इस नुस्खे का प्रियोग कर लीजे। यनि आप अपने सरीर की एडि से लेकर चोटी तक की हर बीमारी में इस नुस्खे का इलाज कर सकते हैं। इतना है ये चमतक दोस्तों चाहे आपको diabetes की समझ्या हो और आप अपने प्लोक कें का करना चाहते हो अपने हार्ट को मजबूत बनाना चाहते हो तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए दोस्तों या आपको पेट की रोग है पेट में गैस रहती है, कबज रहती है या कोई आन्य समस्चे है तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए या आपको मोटापे की समस्चे है तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए आपको बवासीर की बीमारी है तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए आप बिल्कुल सलीम और फिट बनना चाहते हैं तब भी आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए अस्थमा की समस्य है तब भी ये नुसका आपके लिए राम बन है और आपने करना के सरफ आदा चमच हर रोज गरम पानी में मिला कर पीना है और इससे आपको चमतकारीक फाइते दिखाई देंगे दोस्तो आज की सुड़ियों में हम जिस चीज की बात कर रहे हैं वो कोई और चीज नहीं दोस्तो वो है कलोंजी का तेल दोस्तो कलोंजी का तेल, हारदे रोग, बलड पैसर, डाइबटीज, अस्थमा, खासी, नजला, जोडों कदर, बदन कदर, कैंसर, किड़नी, गुर्दे की पत्री, मुतराश्य के रोग, मर्दाना कमजोरी, बालों के रोग, मोटापा, यादास्त को बढ़ाने, मुहासे, स उंदर चहरा, अजीन, उल्टी, तेजाब, बवसीर, लुकोरिया, आदी गंबीर बीमारियों से, आपको एक साथ छुटकारा दिलाने की ताकत रखता है, दोस्तों यह अनमोल, चमतकारिक दवा, बलेक सीड ओय, जिसे हम कलोंजी का तेल भी कहते हैं, यह असानी से, आपको मार्किट में मिल जाती है, कलोंजी के तेल में मुझूद दो बेहद परभावकारी तत्त, थाइमोकिवनोन और थाइमो, हाइडोकिवनोन में विसेज हीलिंग परभाव होते हैं, यह दोनों मिलकर इन सभी वीमारियों से लड़ने और आपके सरीर को अंदर से हील करने में म मतद करते हैं, और दोस्तों यह तो आप जानते ही हैं, कि यदि आपके सरीर की इम्म्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती हाई होगी, तब आप बहुत तरहें की बीमारियों से बचे रहेंगे, दोस्तों काडियोवस्कुलर डिजिज, एम अस्थमा, बलड कैंसर, अविक्स और तवचा रोगों में भी यह नुस्खा बहुत अदिक कारगर हैं, दोस्तों यह कोई नई दवा नहीं हैं, बलकि इन गंबीर बीमारियों के लिए इसकी खोज हजारों वर्स पहले हो चुकी हैं, जिसके बाद इस दवा पर विज्यान के आब तक बहुत सारे सो और कलोंजी यानि बलेक सीड ओयल इनमें ट्यूमर रोधीतत्तों मुझूद हैं, जो कैंसर कोशिकाओं की एन्यंतरित व्रिदी को रोकने में सक्सम हैं, वहीं 2013 में मलेशिया में हुए रिसर्च के अनुसार, ब्रेस्ट कैंसर के लिए थाइमो कीवनोन का प्रयोग एक दिर तकी समानने कोशिकाओं को इनसे कोई भी नुकसान नहीं होता, तो अब आपको इन सब विमारियों के लिए दवाईयां खाने की जरूत नहीं हैं, वलकि आप कलोंजी के तेल का प्रयोग करके अपने सरीर को बिलकुल नेरोगी बना सके, और हर तरह की विमारी से बचरेस्क तब भी आप आदा चमच हरोज गरम पानी में मिला कर भीजी दोस्तो आपको पेट के रोग हैं, आप पेट के रोगों से निचात पना चाहते हैं, कबच पेट में गैस और एसडिटी का अलाज करना चाहते हैं, तब भी आप सिर्फ आदा चमच हर रोज गरम पानी में मिला कर पिजिए और दोस्तों यदि आपको मुटापा है और आप बिलकुल Slim और Fit बनना चाहते हैं, आपने मुटापे का इलाज करना चाहते हैं, तब भी आप आदा चमच गरम पानी में मिला कर पीजी और यदि आपको बवसीर की बीमारी है या पेट का कोई अन्य रोग है तब भी आप सिर्फ आदा चमच हर रोज गरम पानी में मिला कर पीजी दोस्तों या आपको जोनों के दर्द की समझे हैं या आपके सरीर में कहीं दर्द है और आप अपने सरीर के इस हर्थ प्रकार के दर्द का इलाज करना चाहते हैं तब भी दोस्तों आपको सरफ आदा चमच हर रोज गरम पानी में मिलाकर इसका पीना है यानि अपने सरीर की हरत रहें की बीमारी के लिए आपने सरफ आदा चमच गरम पानी में मिलाना ह और सुवे बासी मूँ पीना है दोस्तों यदि आपको लगता है कि आपके स्रीर में एक से अधिक बीमारिया है यानि आपका पूरा स्रीर गंबीर बीमारियों से जकड़ा हुआ है तब आप क्या करें सुवे बासी मूँ आप आदा चमच कलोंजी का तेल गरम पानी में मिला कर पी है और दिन में जब भी आप पानी पी है तो दो बूंद कलोंजी का तेल गरम पानी में मिला कर पी है यानि उस पानी में मिला कर पी है जब भी आपको पानी पीना हो और दोस्तों यदि आप रात को सोते से में इस कलोंजी के तेल को लेना चाहते हैं तब भी आप लेशकते हैं बस आपने करना क्या है दूद में आदा चमच कलोंजी का तेल बिनाना है और उसका सेवन करना है रात को सोते से में तब आपको सुबह बासी मून नहीं लेना है यनि आपको दिन में एक बार लेना है यदि आ परबवस्था के दुरान है उनको इसका सेवन नहीं करना है क्योंकि इससे उनको नुक्सान हो जाता है इसलिए दोस्तों अब उसको छोड़कर बाकी हर जगहें इसका सेवन कर सकते हैं हर बीमारी में इसका सेवन कर सकते हैं तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी आज से ही इस नुस्खे को लेना सुरू करती चाहिए और पूरी जिन्दकी इस सुगर की बिमारी कोलोस्टोल, पेट की रोग, मुटापा, जोणों का दर्द, अस्थमा, बवासी और दिल की बिमारियों से बचे रही तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसे लगी आप हमें कोमेंट मेंसेज करकर जुरूपता ना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा देना ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिकेशन आते रहें धन्यवाद दोस्तों